Hello guys, my name is Amit Saini and very good morning to all of you and uh, I welcome you again uh, today जो आज का analysis होगा। और सबसे पहले मैं एक बात बोलना चाहता हूँ, पहली क्लास मेरी कल हुई थी और जो रिस्पॉन्स मुझे कल आप लोगों की तरफ से मिला है, I am totally flat. और uh, मुझे पता नहीं था कि आप लोग इतने एक्टिव, कंसिस्टेंट, सिंसियर और इतना शानदार आप लोग जो हैं एक एस्पिरेंट्स का ग्रुप है और इतना इंटरेक्टिव आप लोग हैं। तो आप लोगों ने इतने सारे सजेशंस मुझे दिए थे। मेरी पहली क्लास थी और मैंने जैसे आपसे रिक्वेस्ट की थी कि आप अपना ऑनेस्ट रिव्यू दीजिए, तो बहुत सारा आप लोगों ने सपोर्ट दिया उस चीज़ को के लिए मिलियन मिलियन thanks. और जो जो आप लोगों के सजेशंस हैं उन सब पे मैं काम करूंगा। सबसे एक जो कॉमन इशू ये था कि आप इस क्लास को थोड़ा सा लिमिट कीजिए, तो I will try my best कि इसको फोर्टी मिनट से कम पे रखूँ। लेकिन फोर्टी मिनट से कम पे मेरा थोड़ा सा आप लोगों से एक रिक्वेस्ट ये है कि इन्फॉर्मेशन जो मैं कवर कर रहा हूँ बहुत सारी है, वाइड है और मेरा स्पीड भी काफ़ी फास्ट रहता है ताकि मैं उस टाइम में कवर कर सकूँ उसको, क्योंकि जितना मैक्सिमम आपको डेली एसोसिएटेड इन्फॉर्मेशन मिलेगा वो आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट होगा। हो सकता है आज यहाँ आपको पाँच मिनट ज़्यादा लग जाए क्लासेस के अंदर डेली, लेकिन ये आपके बहुत काम आएगा जब आप एग्जाम में अपीयर होंगे। So that's the thing. और फिर भी अगर आपको लगता है तो आज की क्लास के बाद आप मुझे फाइनली बोलेंगे तो मैं कल से इस क्लास को और लिमिट कर दूंगा, ठीक है। So that's the situation. और अपार्ट फ्रॉम that start करते हैं जो एमसीक्यूज हैं कल जो मैंने आपको दिए थे। उसके अंदर एक तो ये था कि जो framework convention on tobacco control के ऊपर था। ओके, जस्ट अ सेकेंड, इसमें सारे ही ऑप्शन रॉन्ग है। वाई? एक तो इंडिया सिग्नेटरी है, second first legally binding treaty by U N नहीं है, ये फर्स्ट नेगोशिएटेड बाय यूएन है, जो हेल्थ यूनिवर्सल हेल्थ ट्रीटी है जो पहली नेगोशिएटेड यूएन ने की है, तो ये वो वाली है। ऐसा नहीं है कि ये फर्स्ट लीगली बाइंडिंग ट्रीटी है, ऐसा नहीं है। इससे पहले तो और भी हो चुके हैं, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल वगैरह भी हो चुके हैं। अगला है मैन्युफैक्चरिंग ऑफ टोबैको को प्रोहिबिट नहीं करता है, उसके ऊपर लेबलिंग है, उसके ऊपर एडवर्टाइजिंग वगैरह जो है उसको ये प्रोहिबिट करता है, इसलिए इसका आंसर डी नन होगा। सेकंड क्वेश्चन था India has its second longest border with Bangladesh, और ऐसा नहीं है, सबसे लॉन्गेस्ट बांग्लादेश के साथ हमारा बॉर्डर है, four zero nine six kilometre का हमारा बॉर्डर है और इसके बाद चाइना पड़ता है, तो ये सब कुछ है। और सबसे छोटा हमारा अफगानिस्तान के साथ है, ये भी आपको याद रखना, जो पीओके में लगता है एटी किलोमीटर्स का। सेकंड ऑप्शन जो है length of Brahmaputra is more in India with enter which enters Bangladesh crossing the border from the state of Meghalaya. तो असम स्टेट से बांग्लादेश में घुसती है ये, मेघालय से नहीं घुसती है, ये आपको याद रखना है। और उसको वहां जाके वो पद्मा कहलाती है, तो इसलिए ये भी गलत हो गया। तीसरा मिजोरम सराउंडेड बाय बांग्लादेश नहीं, त्रिपुरा सराउंडेड है तीन तरफ से, एक तरफ से अटैच्ड है वो इधर इंडिया के लैंड से नॉर्थ ईस्ट से, और इधर तीन तरफ से बांग्लादेश से वो घिरा हुआ है, इसलिए इसका आंसर भी डी नन होगा। थर्ड क्वेश्चन था कि पैलेस्टाइन के रिगार्डिंग, पैलेस्टाइन में जैसे मैंने कल आपको बताया कि मेंबर स्टेट को वोट किया गया था यूनेस्को के अंदर, लेकिन यूएन के अंदर रिकॉग्नाइज कंट्री नहीं है। रिकॉग्नाइज कंट्री जो है वो आ, इसराइल है। सो that's the thing, और इसलिए ये वाला सही होगा, सिर्फ ये वाला गलत हो जाएगा, कोई इसका मेंबर नहीं है। और तेल अवीव जो है वो इसराइल के अंदर है, वो पैलेस्टाइन के अंदर नहीं है। पैलेस्टाइन तो जगह ही रिकॉग्नाइज नहीं है, इसलिए तेल अवीव जो शहर है वो मेडिटेरेनियन कोस्ट के ऊपर जो इसराइल का बॉर्डर लगता है वहां पर ये है। तो वन ओनली इसका आंसर होगा। फोर्थ वन है जी ट्वेंटी के रिगार्डिंग, इंडिया इसका मेंबर है। जी ट्वेंटी की मीट हुई थी, उसमें मोदी जी जा चुके हैं, तो पहले भी पास्ट में भी इंफॉर्मेशन इसकी आई थी। तो इंडिया इसका अच्छा मेंबर है और बड़ी कंट्रीज में इंडिया आता है, लेकिन जो इसका समिट जो था वो ब्यूनोस आयर्स में हुआ था, साउथ अमेरिका में जो है। ओके, सो अब आगे चलते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ के रिगार्डिंग बात करते हैं। एक इशू ये भी है कि कुछ रिलीजियस आज एक आर्टिकल आया है, मेरे हिसाब से बहुत बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। कोई पॉलिटिकल इंक्लाइनेशन या पॉलिटिकल कुछ हमें उससे डिस्कस नहीं करना है, लेकिन जब ऐसा इशू बन जाता है कि जिसके अंदर आपका जो है डेली लाइफ, आपके थॉट प्रोसेस और इंडिया का इमेज, जो यूथ हैं जो डेवलप हो रहे हैं, जिनका माइंड डेवलप हो रहा है, उनको जब वो चीज़ इंपैक्ट करने लग जाती है, एक बहुत लार्ज स्केल के ऊपर कुछ चल रहा होता है, तो वो आपकी मेच्योरिटी डिसाइड करने वाला, आपके ओपिनियन मेकिंग करने वाला, थॉट्स को ऑर्गेनाइज करने वाला एक इशू हो जाता है, जिसके रिगार्डिंग आपको एक न्यूट्रल स्टैंड होना चाहिए, आपका एक मेच्योरिटी का एक स्टैंड होना चाहिए। तो उसके रिगार्डिंग हम कुछ इश्यूज डिस्कस करेंगे, तो प्लीज़ आप किसी चीज़ को अदरवाइज नहीं लें। हम जो बात कर रहे हैं वो बहुत ही न्यूट्रलिटी के लेवल के ऊपर और बहुत ही मेच्योरिटी को गेन करने के हिसाब से हम बात करेंगे, ठीक है। सो पहले उससे पहले हम कुछ इन्फॉर्मेशन देख लेते हैं आज न्यूज़ जो आई है। एक तो है voluntary use of Aadhaar I D introduced. इसमें यह था कि सुप्रीम कोर्ट ने बैन कर दिया था कि आधार मैंडेटरी नहीं है, जो मोबाइल वगैरह के कनेक्शन हम लेते हैं या फिर बैंक अकाउंट के अंदर जो कंपलसरी कर दिया था, और उसके अंदर प्राइवेसी का जो इश्यू इतना बड़ा सामने आया था और उसके ऊपर डिबेट चली कोर्ट में, फिर केस चला और फिर सुप्रीम कोर्ट ने इसको फाइनली बोला था कि मैंडेटरी नहीं हो सकता है। उसके बाद अभी इसके अंदर ये एक बिल लेके आ रहे हैं जिसमें यह है कि वॉलंटरी कोई अपने मन से चाहता है तो वो उसमें करा सकता है, क्योंकि वो अपने हिसाब से गवर्नमेंट जो है वो उसके एडवांटेजेस बताती रहती है, तो वो एडवांटेजेस के लिए वॉलंटरी उसको आ, करने के लिए बिल लेके आ रहे हैं। तो वॉलंटरी सीडिंग अगर कोई कराना चाहता है बायोमेट्रिक आधार आईडी की मोबाइल नंबर और बैंक अकाउंट से, तो वो करवा सकते हैं, उसके लिए है। लेकिन इसका भी ऑपोजिशन जो है विरोध कर रहे हैं, क्योंकि आ, जब सुप्रीम कोर्ट ने मैंडेटरी बता ही दिया कि मैंडेटरी नहीं है तो फिर इसका करवाने का क्या मतलब है, ये है। अगला है इंपॉर्टेंट न्यूज, यूके सिन्हा, जो पहले सेबी के, जो सेबी रेगुलेटरी जो बॉडी है, सारे जो स्टॉक एक्सचेंजेस वगैरह इन सब की, security exchange board of India के जो पहले वो रहे थे चेयरमैन, तो ये यूके सिन्हा, ये आरबीआई का पैनल एक, एक हेड करेंगे, नया बनाया जा रहा है। M S M E, micro small and medium industry जो एंटरप्राइजेस जो है, ये बहुत दिक्कत में ये है। एक तो डिमोनेटाइजेशन के बाद में सबसे ज्यादा जो हिट जो सेक्टर हुआ है वो एम एस एम ई का हुआ है, क्योंकि इनमें पेमेंट्स वगैरह जो होती है वो कैश में होती है, छोटे छोटे लोग होते हैं, छोटे छोटे जो लोग नहीं बोलेंगे वर्कर्स होते हैं, छोटे एम्प्लॉयमेंट रखते हैं, रिक्रूटमेंट भी जो होता है वो कोई ऐसा नहीं होता ऑर्गेनाइज्ड सेक्टर जैसा। तो ये बहुत हिट हुआ था डिमोनेटाइजेशन की एक्सरसाइज के बाद में। उसके बाद जो है अब जीएसटी के जब लागू हुआ है उसके बाद भी इसमें कैप आया था कि मतलब बीस लाख का था कि इसके ऊपर अगर आपका जाता है रेवेन्यू साल में तो फिर आपको जी एस टी वगैरह वो फाइल करना पड़ेगा, तो उसमें भी अभी छूट देने की बात है। तो इसको रिवाइव करने की बात है। इलेक्शन टाइम आ रहा है आपको पता ही है, और बहुत मेजर पॉपुलेशन इसके अंदर काम करती है, इसलिए गवर्नमेंट इसके अंदर कुछ अपग्रेडेशन करने की वो कर रही है। तो अभी आर बी आई का पैनल इसमें बनाया गया है इसको रिवाइव करने के लिए। एट मेंबर कमेटी होगी और ये यूके सिन्हा के चेयरमैन होंगे, पूछ सकते हैं आपसे ये। तो ये है डबल वैमी, मैंने आपको बताया ये वो इशू है। अगला जो है, कल पी आई बी वाले जो लेसन मेरा आया था रात को, उसमें भी ये डिस्कस हुआ था कि ये एक न्यूज़ आई है कि अरुणाचल के अंदर S T list, schedule tribes की जो लिस्ट है उसको आ, किया गया है, उसमें चेंजेस होंगे कुछ, जिसमें कुछ एक कॉमन नाम लिए गए थे उनको जो हटा के स्पेसिफिक नाम इसमें लिए जाएंगे, ठीक है। और मैंने आपको बताया था कि डमाम हिल्स जो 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 डाफला, मीरी, अबोर और मिशमी, चार हिल्स हैं। इन हिली एरियाज के अंदर बहुत सारी ट्राइब्स रहती हैं, ओके। सो और अबोर और मिशमी के बीच में से ब्रह्मपुत्र एंटर ही करती है एज अ सियांग, मैंने आपको कल भी बताया था। तो ये जो है अरुणाचल प्रदेश जीरो वैली का भी एक जो एक न्यूज़ में रहा था इससे पहले, एक साल पहले, उसके ऊपर एक बुक भी लिखी गई थी, ओके, जो हिडन वैली के नाम से। तो ये सारे बहुत इंपॉर्टेंट इश्यूज हैं जो कि एग्जाम में प्रीलिम्स में पूछे जा सकते हैं। और नॉर्थ ईस्ट के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट हमारी एक्टिविटी चल रही है। वैसे भी ये कंट्रोवर्शियल एरिया है, चाइना इसको पूरा क्लेम करता है, हमारा ये पार्ट है, तो बहुत ज़्यादा इशू है, डोकलाम का इशू भी चला था। तो नॉर्थ ईस्ट के अंदर बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं। तो इसी आ, आ, जो है लाइन ऑफ एक्शन के अंदर क्या है कि हमें ये फोकस रखना है कि इस एरिया के अंदर और चीज़ें क्या क्या इंपॉर्टेंट है, क्योंकि डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं पूछता यूपीएससी। और बात करूँ मैं यूपीएससी की तो और दूसरे एग्जाम के अंदर थोड़े से डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं, तो उसमें भी ये पूछ सकते हैं कि ये जो सारी हैं नेम्स जो हैं ट्राइब्स के, ये क्या क्या है, ये किससे रिलेटेड है, कौन से स्टेट से रिलेटेड है, ये भी है। एक और जो न्यूज़ ये थी कि आ, जो एक जो एन एस सी एन जो है, जो नागा एक ग्रुप है, वो भी डिमांड कर रहा है कि एक अक्रॉस इन दी ये जो सारे स्टेट्स हैं, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड और नीचे मणिपुर, इनके अंदर एक नागालैंड जो है वो वो जो पर्टिकुलर कॉमन एरिया उनकी ट्राइब के बेस जो है उनको दिया जाए, तो प्रोटेक्शन वगैरह के उनके जो मेजर्स हैं, बहुत सारा कुछ है उस बहुत बड़े बड़े इश्यूज उसके अंदर हैं, जैसे परमिट का इशू है मणिपुर वगैरह के अंदर, और जो इसके अंदर ये ट्राइब्स का तो इशू है ही, उसके अलावा जो पॉलिटिकल बहुत कुछ टर्निंग वहाँ पे चल रही है, तो इनके अंदर बहुत सारे इश्यूज हैं। तो जितना भी अपडेट आपको मिलता है उसके अंदर आप अवेयर रहा कीजिए, और अवेयरनेस बहुत बहुत ज़रूरी है मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से और इंटरव्यू पॉइंट ऑफ व्यू से भी। अगला जो है आ, कुछ ये है, एक तो जो गौ माता के लिए जो है काउ शेड्स जो बनाए जाएंगे उसके लिए सेस पे करना पड़ेगा, यूपी गवर्नमेंट ने किया है। तो एक गजब का कानून है। पहले तो लोग मारे जा रहे हैं मॉब लिंचिंग में, उनको पकड़ पकड़ के मार रहे हैं, पुलिस वालों को भी मार रहे हैं, और यहाँ पर सेस देना पड़ेगा। तो ये शानदार है हमारे देश में। अगला जो है, पंजाब कैबिनेट ने स्मार्टफोन्स यूथ के देने के लिए इसको कैबिनेट नोट दे दी है। अनफॉर्चुनेटली है कि हमारे टाइम पे किसी ने नहीं सोचा था कि मोबाइल देना चाहिए सबको, लेकिन अभी दे दिया जा रहा है सबको।
सो uh, ये तो मजाक की बात है, लेकिन ये किया जा रहा है। अगला है, कैबिनेट ने अप्रूव किया है first ever three way merger in Indian banking with amalgamation of Vijaya and Dena Bank. ये बैंक ऑफ बड़ौदा में होंगे, विलय होंगे विजया बैंक और देना बैंक। इनके जो शेयर्स वगैरह हैं वो भी डिसाइड किए गए हैं कि जब ये बैंक ऑफ बड़ौदा में जाएंगे तो जो लोग जिनके शेयर इनमें थे उनको कितना कितना किस तरह से शेयर मिलेंगे, पर थाउजेंड के हिसाब से कुछ डिसाइड किया गया है। विजया बैंक में ज़्यादा, देना बैंक में थोड़ा कम है। लेकिन ये है कि ट्रांसफरी बैंक जो है वो तो होगा बैंक ऑफ बड़ौदा, क्योंकि इसके अंदर ये आएंगे तो ये ट्रांसफर और बैंक्स होंगे विजया बैंक और देना बैंक, ये दोनों इसमें आएंगे। और पहला ये थ्री वे मर्जर है, ये आपसे पूछ सकते हैं बैंक एग्जाम्स के लिए, तो ये एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट न्यूज़ है और यूपीएससी के अंदर भी ये जरूर आपसे पूछ सकते हैं। आपको पता है कि जो बहुत कुछ चल रहा है पब्लिक सेक्टर बैंक्स के अंदर और उनको स्ट्रेंथन करना बहुत जरूरी है, सपोर्ट देना बहुत जरूरी है, क्योंकि उनकी प्रोग्रेस जो है वो काफ़ी हॉल्टेड है एन पी एस वगैरह के कारण। तो अभी ये अमलगमेशन का दौर चल रहा है और बहुत कुछ जो है चर्निंग चल रही है बैंकिंग सेक्टर के अंदर। तो ये तो सारी ऑफिशियल न्यूज़ है। डिफैक्ट जैसे बात करते हैं फैक्चुअल सेंस में, तो जो पब्लिक सेक्टर बैंक्स का हालत है वो और ज़्यादा खराब है प्राइवेट बैंक्स की बजाय, इसलिए इनके अंदर बहुत कुछ प्लान्स चल रहे हैं। और जो कुछ बैंक्स हैं जो ये छोटे मोटे, मतलब छोटे मोटे तो नहीं बोलेंगे, लेकिन कंपैरेटिवली देखें दूसरे जो बैंक्स हैं S B I, P N B, bank of Baroda, तो इनके कंपैरिजन में विजया बैंक, देना बैंक जो है वो छोटे बैंक होंगे, लेकिन इनका भी जो है रीच काफ़ी बड़ी पॉपुलेशन के ऊपर होता है, तो इसलिए भी ये इंपॉर्टेंट है। और अभी इनका अमलगमेशन होगा, ये होने के बाद में second largest public sector bank बन जाएगा जो बैंक ऑफ बड़ौदा है। और एस बी आई के बाद में एस बी आई तो सबसे बड़ा है ही लार्जेस्ट पब्लिक सेक्टर बैंक। और ये स्कीम जो है वो एक अप्रैल से स्टार्ट हो जाएगी। तो ये मैंने कल भी पी आई बी वाले में के अंदर भी इशू डिस्कस किया था। अगला जो है एक जो इंटरनेशनल अफेयर्स के अंदर एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ ये है कि चाइना अपना स्टैंड काफ़ी अग्रेसिव कर रहा है। कल हमने देखा था कि वो जो ताइवान जो है, ताइवान एक्चुअली क्या है उसका स्टेटस मैं आपको बताता हूँ कि ताइवान पहले, ताइवान को बोलते हैं Republic of China, R O C, okay. और जो मेन चाइना जो कंट्री है वो है P R C, People's Republic of China उसको बोलते हैं। तो यू एन के अंदर जब इसको परमानेंट सीट दी गई थी सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर, तब जो रिप्रेजेंट करता था वो आर ओ सी ही करता था, ओके। और इसकी एक बड़ी हिस्ट्री है। पहले ये किंग डायनेस्टी जो थी तब उसके अंडर आती थी, उसके बाद वहाँ वहाँ जापानीज का जो एग्रेशन बढ़ा था वर्ल्ड वॉर के पहले, तो जापान को ही सरेंडर कर दिया गया था आर ओ सी। उसके बाद में जापान से फिर दोबारा से इन्होंने ले लिया था और फोर्टी नाइन के बाद में इस्टेब्लिश हुआ था। तो आर ओ सी जो था वो मेन था पहले, लेकिन उसके बाद में सेवेंटीज़ के बाद में पी आर सी इंपॉर्टेंट हो गया और यूनाइटेड नेशंस के अंदर भी रिकॉग्नाइज हो गया। तो पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना जो आज बड़ा जो मेन कंट्री जो चाइना है वो पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना है, और छोटा वाला जो ताइवान का जो आइलैंड है जो ऑटोनोमस है वो आर ओ सी है। तो आर ओ सी जो आज भी बोलता है कि मेन चाइना को हमें रिप्रेजेंट करते हैं, और पी आर सी ये बोलता है कि ये एक वन चाइना है, कोई अलग से ताइवान कोई ऑटोनोमस रीजन नहीं है, ये सारा एक ही चाइना है और ये पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना है। तो वन चाइना पॉलिसी को अग्रेसिवली फॉलो कर रहा है। इन्होंने ये तक बोल दिया कि अगर कोई अगर हमें इस तरह के हार्श मेजर्स लेने पड़े, मिलिट्री वाइज भी कुछ अगर हमें करना पड़ा तो वो भी हम रूल आउट नहीं कर रहे हैं। अगर हमें इनको एनेक्स करना पड़ा तो तो फ्यूचर में कुछ सिक्योरिटी वाइज या फिर कुछ इस तरह के एरिया के अंदर डिस्टर्बेंस हम देख सकते हैं, क्योंकि दोनों ही कंट्रीज का काफ़ी अग्रेसिव स्टैंड है आपस में। तो ये है इंपॉर्टेंट न्यूज़। एक इसके नीचे जो आ, अगर चाइना का मैप देखते हैं हम तो ये ऐसे चाइना है, इधर जाके फिर ये आ, मैं, आ, इंडिया वगैरह ये सारी जो कंट्रीज पड़ती हैं। तो चाइना का जो है यहाँ पर ताइवान पड़ता है और यहाँ पर हेनान प्रोविंस है एक छोटा सा, वो भी उसी का पार्ट था। वो नाइनटीन फिफ्टीज़ के अंदर इससे छूट गया, मतलब इससे ये हार गए थे ताइवान वाले और ये चला गया चाइना के पास में। और अभी ये ताइ जो ताइवान जो है जिसकी कैपिटल ताइपेई है, ओके, ये ऑटोनॉमस रीजन बचा है, एक आइलैंड कंट्री है, साउथ चाइना के अंदर ये पड़ता है, चाइना के जस्ट साउथ में है। तो ये इसका इशू है। पी आर सी इसको बोलता है कि ये एक ही चाइना है, ये कोई अलग से नहीं है। हालांकि ये है कि सत्रह कंट्रीज जो हैं उन्होंने इसके साथ डिप्लोमेटिक रिलेशंस रखे हुए हैं, लेकिन चाइना ये बोलता है कि जो इसके साथ रखेगा उसके साथ हम नहीं रिकॉग्नाइज करेंगे उस रिलेशन को, ऑफिशियल रिलेशन जो है। हालांकि और जो बाकी कंट्रीज जितनी भी हैं वर्ल्ड के अधिकतर कंट्रीज जो है उन्होंने जो इनफॉर्मल रिलेशन इसके साथ बनाए हुए हैं, अपने छोटे ऑफिसेज यहाँ पे खोले हुए हैं जो कि डी फैक्टो एम्बेसीज की तरह काम करते हैं। और यू एस जो है काफ़ी सपोर्ट करता है ताइवान को, क्योंकि ये तो पता है कि राइवलरी है यू एस और चाइना की, तो इसलिए ये उसको सपोर्ट करते हैं, क्योंकि ये चाइना के अगेंस्ट हो गया ताइवान, क्योंकि ये तो इस पर डोमिनेट करना चाहता है और ये ऑटोनॉमस रहना चाहता है। तो ये चीज़ है। तो ये एक्सचेंज ऑफ डायलॉग्स भी लगातार चल रहे हैं। उन्होंने ये कल ये बोला था कि ताइवान वालों ने कि जो फ्रीडम यहाँ पर हमारी डेमोक्रेटिक अवेलेबल है वो मेनलैंड चाइना के ऊपर नहीं है, वहाँ पर बहुत ज़्यादा जो है स्ट्रिक्ट प्रोविजंस हैं, ये सब कुछ है। तो इकहत्तर के अंदर ये हुआ था सब कुछ, जब इसको रेजोल्यूशन सत्ताईस अट्ठावन के थ्रू और आर ओ सी को एक्सपेल कर दिया गया था यू एन से, और पी आर सी डोमिनेट करने लग गया था। पी आर सी जो आज पी आर सी मेन चाइना है, ठीक है, उसकी आर्मी भी पीपल्स आर्मी है, आपको पता होना चाहिए, जो डोकलाम में जो सब, सब कुछ हमारा इशू हुआ था। और ये है तो चाइना का बहुत ज़्यादा इशू है ये चारों तरफ कंट्रोवर्सी का। इधर तिब्बत को ये बोलता है कि ऑटोनॉमस रीजन है, लेकिन ये कोई ऑटोनॉमी ऑटोनॉमी इसको नहीं देंगे, ये हमारा ही पार्ट है। इधर साउथ चाइना में ये सारे जो स्पार्टली मार्शल आइलैंड है इनका इशू है, जापान के साथ में सेनकाकू आइलैंड्स वगैरह उनका इशू है, और फिलीपींस और ये सब सब इसके साथ मतलब जूझ रहे हैं लगातार। साउथ चाइना सी के अंदर जो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में भी जो इशू आया था, इसके अंदर ये बोला गया था चाइना को कि आपको इतना अग्रेसिव स्टैंड नहीं रखना है और ये हर जगह आप अपनी टेरिटरी डिसाइड नहीं कर सकते हैं। आइलैंड्स वगैरह का इशू था जो साउथ चाइना सी के अंदर स्पार्टली आइलैंड्स वाला, वहां पर इसने टोटल मना कर दिया कि हम तो नहीं मानते इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का। तो क्योंकि आज काफ़ी इन्वेस्टमेंट कैपेसिटी है, काफ़ी प्रोग्रेस कर ली है इसने और बहुत बड़ा राइवल ही खड़ा हो गया यू एस ए का, इसलिए चाइना डरता भी नहीं है और ये सब कुछ चल रहा है चाइना का। ओके, ये आप देख सकते हो, ये चाइना है, ये ताइपेई है, ये हेनान प्रोविंस है, और ये तो बाकी सारी जो कंट्रीज हैं ही।
ये वियतनाम, लाओस, थाईलैंड वगैरह जो ये म्यांमार है, थाईलैंड है, कंबोडिया है, ये सारी कंट्रीज वो हैं। ओके, ये फिलीपींस है यहाँ पर। तो ये सारा आपको ध्यान रखना है। इधर जाके जापान आ जाता है आगे इस साइड, तो ये इंपॉर्टेंट मैप है, मैप जरूर से देखा कीजिए आप लगातार। इसको पहले फोर्मोसा भी बोलते थे ताइवान को, जो इसमें डच और स्पेनिश कॉलोनीज बनी थी। उसके बाद ये है सिनो जब जापानीज वार हुई थी एटीन नाइंटी फाइव के अंदर, किंग डायनेस्टी से ले लिया था ताइवान जापानीज ने। ओके, तो ये सारा पढ़ लेना, इसमें सारा बताया है वही मैंने जो इसमें लिखा हुआ है। ओके, नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट न्यूज आई है वो वेस्टर्न घाट के रिगार्डिंग है। वेस्टर्न घाट के अंदर स्पेसिफिकली बात करें तो सदर्न जो पार्ट है जिसमें तमिलनाडु, केरला, इन सब के एरियाज आते हैं, वहां पर जो है शोला फॉरेस्ट आते हैं। शोला फॉरेस्ट क्या है? ये जो माउंटेनस एरिया है, तो इसमें जो स्लोप्स हैं इन्हीं के ऊपर जो है ये ट्रॉपिकल माउंटेन फॉरेस्ट है। ये माउंटेन फॉरेस्ट मतलब पहाड़ी एरियाज के अंदर ये फॉरेस्ट मिलते हैं और ये आपस में सेपरेट होते हैं। छोटी मोटी ग्रासलैंड्स के जो एरियाज है उससे ये सेपरेट होते हैं। बाकी ये ढलान वाले एरियाज के अंदर ट्रॉपिकल माउंटेन फॉरेस्ट है, काफी घने फॉरेस्ट होते हैं, इनको शोलास बोलते हैं वहां पर। ओके, शोला जो नाम है वो तमिल नेम से निकला हुआ नाम है। इसके अंदर जो है एक्सोटिक स्पीसीज मतलब बाहर से आई हुई, जो इंडिया की अब जो यहाँ की ओरिजिनेट नहीं हुई हुई है, बाहर से आई हुई है, जैसे अकेशिया, ये सब जो है ट्रीज हैं, पाइन, अकेशिया, यूकेलिप्टस, ये सारी जो है इस एरिया में इन्वेजन करती हैं। अब दिक्कत क्या होती है, इनकी कैपेसिटी सर्वाइव करने की ज़्यादा होती है। ये हार्श एनवायरनमेंट में भी उग जाते हैं पेड़, और फिर ये ऐसे जब आ, वो होते हैं तो फिर इनकी ग्रोथ बहुत बढ़ जाती है। ये वही बात होगी कि जो ज़्यादा मजबूत है, जो ज़्यादा ज़्यादा फाइट कर सकता है, वो ज़्यादा सर्वाइव करेगा, उसकी पॉपुलेशन राइज करेगी। तो इनकी पॉपुलेशन राइज कर रही है, इसलिए शोला फॉरेस्ट का लॉस हो रहा है काफ़ी ज़्यादा। तो पिछले चार डेकेड्स के अंदर सिक्सटी परसेंट लैंडस्केप में चेंजेस आ चुके हैं, ये बताया जा रहा है इस रिपोर्ट के अंदर। और इधर पालनी हिल्स जो है, नीलगिरी का जो नॉर्थ है वो है, मुकुर्थी नेशनल पार्क है, एराविकुलम नेशनल पार्क है, ये केरला में पड़ता है, ये बॉर्डर के ऊपर पड़ता है तमिलनाडु और केरला के ऊपर। और पालनी हिल्स जो है नीलगिरी के जस्ट साउथ में पड़ती हैं। उसके नीचे जाएंगे तो फिर आ, आ, ये जो सारा कार्डमम हिल्स वगैरह आ जाती हैं सबसे जो साउथ में पड़ती हैं, ठीक है। तो ये है, तो इन एरियाज में सबसे ज़्यादा ये चेंजेस आए हैं। और ये एक्सोटिक ट्रीज जो ऐसे बोल रहे हैं कि ये वेस्टर्न घाट्स के ग्रासलैंड्स को ईट कर रहे हैं, क्योंकि ईट कर रहे हैं मतलब ये है कि वो इन्वेजन कर रहे हैं वहां पर और अपनी ग्रोथ बढ़ा रहे हैं, तो इनको स्पेस नहीं मिल पा रहा है, तो क्राउड आउट हो गई एक तरह से ये। अगला है, ये मैंने वही बताया कि इतने शानदार फॉरेस्ट हैं, ये बहुत ही मैजिकल प्लेस है। मैंने कल भी आपको बताया था, वेस्टर्न घाट के ऊपर हमने डिस्कस किया था। So that's the thing. एक और इंपॉर्टेंट न्यूज ये आई है कि चाइना बिल्ड कर रहा है एडवांस्ड वॉरशिप फॉर पाक। ये चार का एक सीरीज है, उसमें ये पहला है और नाम आपसे पूछ सकते हैं एग्जाम में किसी में, simple question, zero five four A इसका नाम है। ये बेस्ट फ्रीगेट है in service with the P L A navy, जो पीपल्स uh, जो लिबरेशन आर्मी है चाइना की, उसकी नेवी में ये बेस्ट माना जाता है। तो ये uh, पाकिस्तान को देने वाला है बिल्ड करके, ये uh, जो है न्यूज़ है।
अब कैसे ले रहा पाकिस्तान ये समझ से बाहर है सब कुछ, बिना पैसे में दे रहे हैं, कैसे दे रहे हैं। अब एडिटोरियल्स हम डिस्कस करते हैं, ठीक है। तो थोड़ा सा आप लाइट मूड रखना और इंपॉर्टेंट इश्यूज हैं। सबसे पहले जी एस टी का रिगार्डिंग ये आया है कि जी एस टी का जो कलेक्शन है वो कम रह रहा है। एवरेज मंथली टारगेट किया गया था एक लाख करोड़ से ऊपर का, लेकिन ये अभी जो है एवरेज छियानवे हज़ार ही है, तो ये कम रह रहा है। अभी जो पिछले अप्रैल से लेकर दिसंबर तक का जो आठ मंथ चले गए हैं उसके अंदर ये कम रहा है, और अगर आप इसको बढ़ाना आगे तो average one lakh thirty four nine hundred crore लेना पड़ेगा आगे तीन महीनों के अंदर, ठीक है। वो पॉसिबल दिख नहीं रहा है क्योंकि इलेक्शन आने वाले हैं और बहुत सारे जो जिसको बोलते हैं कि जो पॉलिटिकल स्टेप्स उठाए जाने हैं, वेलफेयर स्कीम्स लाई जानी है और जी एस टी के अंदर टैक्स कट भी जो अभी डिक्लेयर किए गए हैं, तो उल्टा कलेक्शन कम होने वाला है अगर ऐसे चलता रहा तो, क्योंकि जो प्रेजेंट रेट्स हैं उससे बहुत सारे स्लैब्स को हायर को कम किया गया है, तो और कलेक्शन कम होने के चांसेस है, तो बढ़ने के चांसेस बहुत ही कम है। और इस टाइम पर बर्डन डालना, जैसे एम एस एम ई सेक्टर है, ये सब कुछ है, इनके ऊपर और बर्डन डाला गया तो चुनाव में बीजेपी को काफी नुकसान हो सकता है। तो इसलिए भी ये एक स्पेकुलेशन लगाए जा रहे हैं कि ये कलेक्शन शायद नहीं हो पाएगा जो टारगेट किया गया था इतना ज्यादा, तो इसमें थोड़ा मैनेज करना पड़ेगा और इससे नुकसान हो रहा है क्योंकि स्टेट्स को भी शुरुआत के पांच साल के अंदर स्टेट्स को भी कॉम्पनसेट सेंटर करेगा जो भी उनको लॉस होता है। जी एस टी का इंप्लीमेंटेशन जो उन्होंने किया है उसमें जो भी लॉस होगा पांच साल के लिए गवर्नमेंट उनको करेगी कॉम्पनसेट की उन्होंने बोला है, तो इसलिए भी प्रेशर सेंटर के ऊपर काफी ज्यादा है। और इसमें कुछ और मेजर्स भी देखे जा रहे हैं इस टाइम पर कि रिलैक्सेशन दिया जा रहा है जी एस टी नॉर्म्स के अंदर एम एस एम ई सेक्टर को, जो मैंने पहले भी अभी डिस्कस किया था, जहां पर जो यू के सिन्हा कमेटी बनाई जा रही है, इसमें बीस लाख से बढ़ाकर पचास लाख कर दिया गया कि पचास लाख से नीचे वालों को जी एस टी फाइल नहीं करना पड़ेगा, उससे ऊपर वालों को ही करना पड़ेगा जो रजिस्ट्रेशन जो कराना पड़ता है कंपलसरीली। अगला जो है सबरीमाला टेम्पल जो चलता ही आ रहा है, ये शानदार चीज़ है, गजब की चीज़ है, बहुत लोगों के लिए ये हो सकता है कि ऑफेंसिव भी हो, लेकिन मैंने ये लिखा है कि world was about to end but priest saved humanity by doing purification rituals. अब ये हुआ कि वहां पर दो जो है यंग लेडीज, उनको एंट्री मिली थी, वो एंट्री एस्कॉर्ट किया था पुलिस वालों ने और वो पहुंच गए वहां पे, और उसके बाद बहुत बड़ा ये खड़ा हो गया हंगामा सारा, इसको मंदिर को बंद करना पड़ा, उसके अंदर इसको साफ सफाई के रिचुअल्स किए इन्होंने, प्यूरिफिकेशन किया पूरा मंदिर का। अब ये तो भगवान ही बता सकता है कि कौन सा टाइप का प्यूरिफिकेशन उन्होंने किया। पहली बात तो इन्होंने ये डिसाइड कैसे किया, लॉर्ड अयप्पा से इनका डायरेक्ट कनेक्शन था क्या कि ये प्यूरिफाई नहीं है अभी, प्योर प्योर नहीं है, इम्प्योर हो गया, और फिर उन्होंने कौन से प्रोसेस किया जिससे वो प्यूरिफाई भी हो गया पूरा का पूरा और फिर से ओपन कर दिया गया। तो ये शानदार चीज़ है इंडिया के अंदर, धर्म के नाम पे बहुत कुछ होता है यहाँ पे, और हालांकि ट्रेडिशन के अगेंस्ट नहीं जाना चाहिए, लेकिन ट्रेडिशंस के अंदर भी ब्लाइंड फॉलोइंग लगातार नहीं चल सकती है। इस एज के अंदर ब्लाइंड फॉलोइंग लगातार चलती रहेगी तो उसका मतलब नहीं है। हालांकि ये चीज़ बहुत ऑफेंसिव है बहुत लोगों के लिए, और बहुत सारे जो लोग हैं इसमें आर्गुमेंट्स ये भी देते हैं जो लॉजिकल कई बार लगते हैं कि हमें ट्रेडिशन के साथ साथ में ज़्यादा खिलवाड़ नहीं करना चाहिए, लेकिन इसमें यह है कि आप देखेंगे कि कितने लोग इसमें इन्वॉल्व हैं और ये किस तरह का एक एक्सरसाइज है, किस तरह की एक चीज़ है जिसमें इतना बड़ा हंगामा खड़ा किया गया है, इतना सब कुछ इसमें चल रहा है और ऑब्वियसली इसको पॉलिटिकल बैकिंग है इस सारे इशू को। इसी के कारण ये इतना बड़ा डिस्टर्बेंस क्रिएट किया गया। जैसे तो इंडिया में कोई बड़े मुद्दे और बचे ही नहीं है, ऐसे ऐसे मुद्दे हम हमें देखने को मिल रहे हैं लास्ट दो तीन सालों के अंदर, जिसके अंदर जैसे तो गो गौ माता की बात हो गई, मंदिर की बात हो गई, मस्जिद की बात हो गई, यहाँ टेम्पल एंट्री की बात हो गई, ये इतने बड़े इशूज हैं जैसे तो इंडिया के पास कुछ और बचा ही नहीं है करने के लिए। और हमारे पास एम्प्लॉयमेंट की, भुखमरी के, डिजीज़ के, non communicable disease, cancer, diabetes, इन सब के टारगेट्स हैं, एड्स के, टी बी के इनके टारगेट्स हैं जो पूरे होते दिखते ही नहीं है कभी भी। वो तो शायद हमने सारे पूरे पार कर लिए हैं, वो डिस्कशन में कभी आते ही नहीं है और प्राइम टाइम पे इन सब पे न्यूज़ के ऊपर यही सब छाए रहते हैं। तो ये इतने बड़े इश्यूज हैं, इसलिए ये बेवकूफ़ी है। आ, आ, मेरे हिसाब से हो सकता है आप लोगों को ये चीज़ गलत लगे तो I am very sorry for that, लेकिन जिस तरह का जो इशू है वो बहुत ही गजब है। इसके ऊपर एक रिलेटेड आर्टिकल आया है जिसमें हम देखेंगे और बहुत ही रेलिवेंट आर्टिकल है, क्योंकि अगर आप इंटरव्यू देने जा रहे हैं, मेन्स में लिखने जा रहे हैं, जी एस पेपर फोर में, जी एस पेपर वन में ये सब लिखेंगे तो आपको बहुत बड़ी हेल्प मिलने वाली है, क्योंकि इसमें कंसेप्चुअल क्लैरिटी आपको बहुत बहुत नीडेड है। रिलीजन वर्सेस रिलीजियस नेशनलिज्म, इसके ऊपर आर्टिकल लिखा है, एक अच्छा आर्टिकल लिखा हुआ है राइटर ने, बहुत एक्सपीरियंस्ड एक पर्सन है और एक बहुत लंबे टाइम से the Hindu जैसे एक न्यूट्रल पेपर के ऊपर ये लिख रहे हैं। इन्होंने ये बताया कि एक any equivalence between Hinduism and Hindutva, दो इश्यूज बताए, एक हिंदुत्व है, एक हिंदुइज्म है। ओके, अब ये एक डिफरेंस है, हिंदुइज्म और हिंदुत्व अलग अलग हैं। बात यह है कि पॉलिटिकली जो एक सारा प्रोवोकेशन चल रहा है उसके अंदर हिंदुइज्म और हिंदुत्व को एक ही उसमें कर दिया गया, उन दोनों का मीनिंग एक ही निकाला जा रहा है, इंटरप्रेटर्स को एक तरह से किया जा रहा है, जबकि एक बहुत बड़ा डिफरेंस है इन दोनों के बीच में। हिंदुइज्म वो है हमारा एक जो हजारों सालों से सनातन धर्म के नाम से जो चलता आ रहा था, जो धर्म नहीं था पहले, एक वे ऑफ लाइफ था जो हमारा, जिसमें हमारी फिलोसफीज भी थी, सब कुछ था। हमारे देश के अंदर ऐसा ऐसा एक्सट्रीम जो चेंजेस वाली चीज़ें चली है, जैनिज्म चला है, बुद्धिज्म चला है, उससे पहले जो वैदिक सारा कल्चर था, उससे पहले इंडस वैली सिविलाइजेशन थी, उसके बाद में जो ये चारवाक फिलोसफीज जैसी मटीरियलिस्टिक फिलोसफीज भी यहाँ पर आई थी, लेकिन सारों को सारों को हमने स्पेस दिया। चारवाक फिलोसफी तो ये बोलती है कि मतलब कोई भगवान नहीं है, कुछ नहीं है, दुनिया में मौज करो, कोई बस पेन से जितना हो सकता है दूर रहो, परेशानी से दूर रहो, बाकी सब मौज करो, कुछ नहीं है, मर जाओगे उसके बाद कुछ भी नहीं बचता है, सिर्फ एक डेड बॉडी की तरह रह जाता है। तो ऐसी एक्सट्रीम फिलोसफीज को भी हमने एक वे ऑफ लाइफ माना था और को, उसको एक दर्शन शास्त्र हमने बताया था। और इधर जो है जैनिज्म में जिसमें एक्सट्रीम पेनेंस की बात की जाती है कि मतलब किसी को भी हार्म मत करो, लास्ट में बिल्कुल भूखा होके मरना होता है ताकि किसी को भी आप पेन नहीं दो और टोटल आप अपनी लाइफ को सेक्रीफाइस कर दो। तो इतने मतलब एक्सट्रीम केस वाले रिलीजियस फिलोसफीज भी यहाँ पर रही हैं। और बुद्धिज्म में मिडिल पाथ बताया गया है, आपको सबको बताया, जिसमें ये बोला गया कि ना तो घर छोड़ने की जरूरत है, ना कुछ आपको ये करने की जरूरत है कि बिल्कुल ही आपने मतलब मटेरियलिस्टिक हो गए, बिल्कुल इच्छाओं पे कोई कंट्रोल ही नहीं है। चारवा फिलोसफी में जैसा बोला गया है कि आप मौज करो, वो भी नहीं है ना। आपको जैनिज्म की तरह घर छोड़ना है, बिल्कुल मिडिल पाथ अपनाओ, गृहस्थ जीवन बिताओ, लेकिन कंट्रोल रखो अपनी इच्छाओं के ऊपर। उस वो तृष्णा जो इच्छा जो है वो जब मरेगी तब आपका जो है आ, नया जो है इन्वॉल्वमेंट, इंटेलिजेंस जो है वो खत्म हो जाएगी और आपका पेन अपने आप खत्म हो जाएगा और आप बोधिसत्व की तरफ जा पाएंगे। ओके, तो ये है। तो सब में इतने सारे डिस्कशन करने वाली जो सारी चीजें हैं, ये सब ने हमारा रिलीजन रिलीजियस स्पेस बना है, क्रिएट किया है। और ये इतना शानदार इंडिया का रिलीजन, क्या मैं बात बताऊं, जो जो डाइवर्सिटी है वो इतना गजब का है कि रिलीजियस डाइवर्सिटी ही नहीं, कल्चरल डाइवर्सिटी ही नहीं, जेनेटिक डाइवर्सिटी की अगर हम बात करें तो पूरी दुनिया में कोई ऐसा प्लेस नहीं है जहां पर हर शक्ल के आदमी रहते हो, हर कलर के, हर शक्ल के आदमी रहते हो। यहाँ पर लोगों की शक्ल आपको यूरोपियन लोगों से भी मिलती हुई मिल जाएगी, यहाँ पर आपको अफ्रीकन लोगों से भी मिलती हुई मिल जाएगी और चाइनीज लोगों से भी मिलती हुई मिल जाएगी। हर तरह के जेनेटिक डाइवर्सिटी यहाँ पर है, जो कि एक प्रूफ जिसको हम बोल सकते हैं। रिलीजन और इन सब चीज़ों का जो है वो प्रूफ बहुत पुराने हैं, जिनका आज हम डॉक्यूमेंटेशन उनका कुछ भी नहीं बता सकते, लेकिन साइंटिफिक फैक्ट जीन्स के बता सकते हैं। इतना ज़्यादा डाइवर्जेंस हमारे देश में है, लेकिन उन सबको आज डाइवर्सिटी को, जो कि एक पॉजिटिव चीज़ है, उसको डिफरेंस में कन्वर्ट किया जा रहा है। डाइवर्सिटी जब डिफरेंस बन जाती है तब प्रॉब्लम स्टार्ट होती है। ये एक नेगेटिव एटीट्यूड है। जब हम एक तो ये देखते हैं कि सात रंग है, उनके अंदर डाइवर्सिटी देखते हैं कि हाँ ये कलर है, ये कलर है। एक हम ये बोलने लग जाएं कि नहीं ये तो अलग अलग कलर है, ये तो इससे अलग है, ये इससे अलग है, इसमें से ये अच्छा है, ये तो मेरे को ये पसंद है, ये तो ये और सारे बेकार हैं, ये बोलने लग जाएं तो ये होता है डिफरेंस और ये होता है नेगेटिव एटीट्यूड। वो सब क्रिएट किया जा रहा है आज इंडिया की इस डाइवर्सिटी के साथ में। और वो क्यों किया जा रहा है? पॉलिटिक्स। क्योंकि पॉलिटिक्स में लोगों ने ये टारगेट कर लिया है कि मेजोरिटी कहाँ पर है, मेजोरिटी किस चीज़ को फॉलो करती है, उनको उस चीज़ के लिए प्रोवोक करो और फिर उनसे वोट गेन कर लो। ये एक वो चल रहा है। अब हिंदुइज्म एक ऐसा वो है कि इतना गजब का लॉजिकल साइंटिफिक एक वे ऑफ लाइफ था जिसके अंदर इतने पोल्यूशन आए हैं, जितना करप्शन लोगों ने किया। और अब देख रहे हो सारे एग्जाम्पल जो आज हम देखते हैं, अंधविश्वास जो एक्सट्रीम लेवल पे पहुंच गया सारा का सारा, जो मिडिवल एजेस के अंदर, जिसके कारण हम दुनिया में इतने पीछे रह गए। सबसे दुनिया का एडवांस्ड नेशन जिसने ग्रेविटी दो हज़ार साल पहले बता दी थी और जिनको हम दुनिया में एडवांस मानते हैं, शेक्सपियर जो है, जो ड्रामेटिस्ट थे, और उन उनके बाद में जब लोगों ने अभिज्ञान शाकुंतलम जब पढ़ी थी यूरोपियंस ने आके, तो उनको लूज मोशन हो गए थे कि इतना गजब के लोग यहाँ पर थे, ड्रामेटिस्ट थे, साइंटिस्ट थे, सब कुछ थे, ये देश तो दुनिया का सबसे गजब का देश था, लेकिन इसको हुआ क्या हुआ क्या था? वही जो करप्शन हमारे रिलीजन्स के अंदर आया था, जो हमारे फिलोसफीज के अंदर आ गया था कि हम लॉजिक को बिल्कुल हमने डेड कर दिया और हमने ब्लाइंड फॉलोइंग स्टार्ट कर दी किसी भी चीज़ को। जो स्टार्ट हुआ था रिचुअल्स वगैरह, उनके पीछे एक लॉजिक था, साइंटिफिक लॉजिक था, नेचर से रिलेटेड था, हमारे लाइफ से रिलेटेड था, वो सब तो हमने छोड़ दिया और बस वो हो रहा है वो ऐसे कैसा फॉलो करने लग जाओ, चाहे वो कोई भी एज हो, कोई भी टाइम हो, कोई भी प्लेस हो। और इसके कारण क्या हुआ, हम बेवकूफ़ बनते गए और हम लास्ट में सबसे पीछे रह गए। और मिडिवल एज के अंदर नया कोई प्रोग्रेस हुआ, नया कोई साइंटिफिक एडवांसमेंट हुआ, जो पूरी दुनिया के अंदर इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया, साइंटिफिक जो नए डिस्कवरीज हुई, वो सारा कुछ भी इंडिया में नहीं हो पाया और इंडिया पीछे रह गया, जबकि स्टार्ट हमारा सबसे एडवांस था।
अब देखिए उसके आगे क्या होता है, हिंदुइज्म और हिंदुत्व का जो सबसे बड़ा डिबेट चल रहा है। हिंदुइज्म वो है जो स्वामी विवेकानंद ने बताया था, जो first from the use of the word Hindu as geographical marker to Hinduism, an attempt to codify the culture and religious practices. इसमें इन सब का एक मिक्सअप था, जो एक कॉम्बिनेशन था, जो एक पर्टिकुलर कैरेक्टर था, उसको एक नाम दिया गया था हिंदुइज हिंदुइज्म, और हिंदू नाम भी यहाँ के लोगों ने नहीं दिया था। अगर हम बात करें ब्राह्मणिक कल्चर की, जो कि वैदिक कल्चर में स्टार्ट हुआ था, तो आर्यंस का जो है जेनेटिकली भी ये एविडेंस मिले कि वो इंडिया के अंदर मेनलैंड के तो थे ही नहीं, वो तो बाहर से आए हैं, ये एक जेनेटिक प्रूफ है। तो जो आज एक जिसको बोलते हैं हिपोक्रेसी, जो एक ढोंग दिखाते हैं कि हाँ हम देशभक्त हैं, ये सब कुछ है, एक्चुअल में तो अगर उन्हीं के आर्ग्यूमेंट को काउंटर किया जाए, अगर पीसफुल डिबेट हो तो वो उसी डिबेट में वो उनका फ्लैट हो जाएगा आइडिया, वो चलेगा ही नहीं आगे, वो फेल हो जाएंगे, क्योंकि कहीं पर भी जो है ट्रूथ सामने नहीं आता। ट्रूथ जो है वो रिलीजन है, वो रिलीजन क्या बोलता है, रिलीजन हमें टॉलरेंस सिखाता है, रिलीजन हमें ये बोलता है कि एक्सेप्ट करो, और आपका अगर अच्छा है, आपका अगर मजबूत आइडिया है, आप सोचते हो कि ये चीज़ अच्छी है, तो वो ट्रूथ है, और ट्रूथ तो ट्रियम्फ करता है, वो तो जीतता है, सत्य में जयते होता है, तो वो तो अपने आप ही जीत जाएगा। उसमें हमें जबरदस्ती करने की तो जरूरत पड़ेगी नहीं कहीं पर भी। जो चीज़ सच है वो तो अपने आप जीत जाएगी, उसको सब सारी दुनिया मान जाएगी, क्योंकि दुनिया में अपने आप जो है लाइफ का एक सिस्टम ऐसा है कि वो सब एक्सपेरिमेंट होता है अपने आप लाइफ में, और अपने आप ट्रूथ की तरफ लोग आ जाते हैं। तो जो चीज़ सच्ची है वो अपने आप प्रूव हो जाएगी, लोग अपने आप उसकी तरफ अट्रैक्ट हो जाएंगे। लेकिन ये जबरदस्ती करना, ये सब एक सोचा समझा प्लान है जिसके अंदर आपको रिलीजन के नाम पे पॉलिटिक्स करनी है, फॉलोइंग बढ़ानी है, लोगों को भड़काना है उनको, और जो मेन इश्यूज हैं, एम्प्लॉयमेंट आप दे नहीं पा रहे हो, आप कुछ और इश्यूज हैं जिसके अंदर आप जो हेल्थ के मेजर्स हैं, ये है, गरीबी बढ़ती जा रही है, इनइक्वालिटी बढ़ती जा रही है। एक तरफ तो हजारों करोड़ के लोग मकान में रहते हैं, एक उसी मकान के थोड़ी दूर बाहर जाके रोड के ऊपर गरीब लोग जो हैं वो रोड के ऊपर ठंड से मर जाते हैं, उनके पास कंबल तक नहीं होता है। इन सब रियलिटी को छुपाने के लिए अब पॉलिटिक्स पॉलिटिशियंस के पास, पास कुछ और तो बचा नहीं है, इसलिए वो ऐसी ऐसी बातें कर रहे हैं कि हनुमान चालीसा पढ़ लो बंदर भाग जाएंगे, और वो बंदर जो है वो लोगों को धक्के मार मार के रोड से नीचे, छतों से नीचे गिरा देते हैं। तो इसलिए ये सब कुछ प्लान तरीके से हो रहा है, और इसी के अंदर ये डिबेट निकल के आती है हिंदुइज्म और हिंदुत्व की। तो हिंदुइज्म वो था जो स्वामी विवेकानंद ने बताया था, उसके अंदर कोई एनिमी फिगर नहीं था विवेकानंद के आइडियोलॉजी के अंदर, जिसके ऊपर उन्होंने आ, जो शिकागो में वर्ल्ड रिलीजन का जो एक समिट हुआ था जो अठारह सौ तिरानवे के अंदर, जो जहाँ के उन्होंने जाके तीन दिन का भाषण दिया था लगातार, और पूरी दुनिया ने जान गए थे कि इंडिया क्या है। जो विवेकानंद जो इतने बड़े जो सीयर थे, उन्होंने जाके जो भाषण दिया था शिकागो के अंदर, कॉन्फ्रेंस जो हुई थी उस टाइम पर सिस्टर निवेदिता जो उनकी क्लोजेस्ट डिसाइपल थी, उसने उन्होंने क्या बोला था कि when he began to speak it was of the religious ideas of the Hindus, but when he ended Hinduism had been created. इसका मतलब उससे पहले हिंदुइज्म का आइडिया भी इतना स्ट्रांग नहीं था जो बाद में क्रिएट हुआ, और ये एक एक्सेप्टिंग आइडिया था, बहुत मजबूत आइडिया था, अट्रैक्टिव आइडिया था, और दुनिया में एक जो लॉजिक बेस्ड और एक आ, जो हमारा गेन जो हजारों सालों का हुआ, जो हमारे ऋषि मुनियों का जो तप था, जो रियल में एक जो एक धर्म क्रिएट हुआ, जो एक धर्म ना बोल के एक जो सिस्टम क्रिएट हुआ हमारे लाइफ का, जो सबसे प्रैक्टिकल था, वो उसको एक रिकॉग्निशन मिला पूरे वर्ल्ड के अंदर। लेकिन उसके बाद जो है कुछ आइडियोलॉजी ऐसी निकली जिसको हिंदुत्व नाम दिया गया, क्योंकि हिंदुत्व क्या था जो एक्चुअल में एक्चुअल सेंस में थोड़ा सा डिफरेंट था। डिफरेंट कैसे था कि इसमें the other को इमेजिन किया गया। The other क्या है कि मतलब जो इस हिंदुइज्म की फिलोसफी जो है उसको मानते हैं वो तो ठीक है, जो नहीं मानते हैं वो अदर हैं। हिंदुइज्म का ओरिजिनल फिलोसफी के अंदर कोई अदर नहीं है। उन्होंने पूरी दुनिया को एक वसुधैव कुटुंबकम बोला है, इसका मतलब हर दुनिया का हर देश का आदमी उसी का हिस्सा है और सारा एक वर्ल्ड फैमिली है और वो सब उस, उसके अंदर उसी पार्ट में आते हैं। उन्होंने किसी को ये नहीं बोला कि वो किसी बाहर से आया, वो किसी दूसरे धर्म का है, कुछ है। उसमें वसुधैव कुटुंबकम कुटुंबकम का नाम बोला गया था। ओके, तो यहाँ पर the other का फिनोमिना आ गया, ये है हिंदुत्व। और ये आगे जाके शुरुआत इसकी इतनी अग्रेसिव नहीं थी, ना कोई पॉलिटिकल थी, लेकिन आइडियोलॉजिकल डिफरेंस था। लेकिन उस आइडियोलॉजिकल डिफरेंस को भुनाया गया जा रहा है आज के दिन पॉलिटिक्स के अंदर, और ये जो हिंदुत्व की फिलोसफी को इसको अग्रेसिवली वो रख पुट किया जा रहा है और लोगों के अलग अलग आइडियाज को उससे कनेक्ट कर करके और नेगेटिविटी फैला फैला के उसके अंदर लोगों को प्रोवोक किया जा रहा है। आज आप देखिए, आज जो ये माहौल चल पड़ा, जनवरी है, मई में चुनाव होंगे, उससे पहले इतना हर गली मोहल्ले के अंदर जो है कहीं झांकी निकल रही है, कहीं कुछ हो रहा है, एक दूसरी कम्युनिटीज को जो है वो जबरदस्ती का प्रोवोक करने की कोशिश की जा रही है और ये दिखाया जा रहा है कि हम मजबूत हैं, तुम्हारी हिम्मत नहीं होनी चाहिए हमें कुछ बोलने की। ये प्रैक्टिकल सेंस में हो रहा है, हर जगह हो रहा है। कोई बंदूक दिखा रहा है, कोई तलवार घुमा रहा है, ये सब कुछ प्रैक्टिकल चल जो कभी इस देश में नहीं होना था, क्योंकि ये हमारा नॉलेज नहीं था, ये हमने हजारों सालों में गेन नहीं किया था। हमने हजारों सालों के अंदर रियल नॉलेज लिया था और पूरे वर्ल्ड को हम ज्ञान देने वाले थे। लेकिन आज हम किसको फॉलो कर रहे हैं, हम किस तरह की इंटॉलरेंस की फॉलो कर रहे हैं, जिस चीज से हम जिसके हम शिकार हुए थे, जैसे मिडिवल एजेस के अंदर हमारे ऊपर अटैक्स हुए थे, सब कुछ हुआ था, और वो वो था एग्रेशन, वो था रिलीजन को फैलाना एग्रेशन के थ्रू। हम उस रास्ते को अपना रहे हैं, हम उधर चल रहे हैं उल्टा, जबकि हमें तो टॉलरेंस का पाथ सिखाना था, हमें तो ये सिखाना था दुनिया को कि जो शांति का पाथ है वो सबसे ऊपर है, वो जो है वो जीतने वाला रास्ता है और वो इंसान को पीसफुल बनाता है। पीस सबसे इंपॉर्टेंट है, पीस का इंपॉर्टेंस था हमारे यहाँ पे। हम तो पीस के बिल्कुल अगेंस्ट है, हम तो हर बात में प्रोवोक कर रहे हैं एक दूसरे को कि वो उनको बख्शा नहीं जाएगा, वो ऐसा कर रहे हैं, वो खतरे में है, हम उसको ये कर देंगे, वो खतरा है उनसे, वो खतरा है। यहाँ पर सब तरह के लोग आए, मुगल्स आए, सब कुछ आए, उससे पहले कितने सारे लोग, कितने सारे अटैक्स हुए, लेकिन अभी भी हिंदुइज्म बचा हुआ है। ये पार्टी पहले नहीं थी, लेकिन फिर भी जो है आज ये बताया जा रहा है कि खतरा खड़ा हो गया, बहुत बड़ा खतरा हो गया और हम उनके ठेकेदार हैं बहुत बड़े देश के अंदर, और खुद को खतरा ठेकेदारों को है, एक्चुअल में धर्म को कोई खतरा नहीं है। लोग अभी भी समझदार हैं, लोग सब कुछ है, टॉलरेंट भी हैं और पीसफुल एग्जिस्टेंस है, लेकिन जबरदस्ती ये खतरा दिखा दिखा के वोट गेन करने का जो एक काम है वो किया जा रहा है। ये है प्रैक्टिकल सेंस में। अगर एग्जाम में आप अगर आपको ये चीज जो है इतना सब कुछ हम नहीं लिखेंगे, लेकिन ये मेजोरिटी जो है, ये अंडरस्टैंडिंग जो आपके दिमाग में आपके होनी चाहिए। ओके ओके सो उसके ऊपर ये आर्टिकल लिखा गया है और उसमें ये बताया गया है कि ये डिफरेंस है विवेकानंद के हिंदुइज्म में और ये जो हिंदुत्व का जो फिलोसफी है इसके अंदर। ओके, तो इस आर्टिकल को आपको इस तरह से समझना है और मेच्योरिटी से देखना है। ये हमारा एक समझदारी है कि हमें देखना है कि पीस को हम इंपॉर्टेंस देते हैं या हम प्रोवोकिंग को देते हैं, क्योंकि प्रोवोकिंग का तो कोई एंड नहीं है। एक एक जीतेगा एक बार दूसरे को दबा के, फिर दूसरा कोई दिन मजबूत होगा वो जीतेगा, फिर ये होगा, फिर ये, ये तो एक अनएंडिंग डिबेट है और इसका कोई प्रूफ नहीं दे सकता। कोई ये नहीं प्रूव कर सकता कि ये रिलीजन तो बड़ा है, ये रिलीजन बड़ा नहीं है, ऐसा कोई प्रूव नहीं कर सकता है। हाँ, ये है कि एग्जिस्टेंस में अगर दिक्कतें आती हैं तो वो पीसफुल डिस्कशन से ही सॉल्व हो सकती हैं, लेकिन आप एक दूसरे को नीचा दिखा दिखा के, एक दूसरे को अटैक कर करके डायरेक्टली और इनडायरेक्टली, और आज के एज के अंदर इसका मतलब हमने कुछ नहीं सीखा, हम दोबारा मिडिवल एजेस की तरफ जा रहे हैं जहां पर अंधविश्वास, लॉजिक, ये सब जो लॉजिक पूरा खत्म था, अंधविश्वास सबसे ऊपर था और बस धर्म का फॉलोइंग कर रहे हैं, लेकिन धर्म का मतलब किसी को पता नहीं है, राम का नाम ले रहे हैं लेकिन राम की लाइफ से कुछ भी सीख रहे नहीं है, ओके, और उसके नाम पर अग्रेशन दिखा रहे हैं। आप देखिए, मतलब आप नोट करेंगे साइकोलॉजिकली तो क्या हो रहा है, मतलब जो हमारे जो जिसको बोलते हैं कि अगर हम एकदम पवित्र तरीके से हम इसकी बात करें तो जो हमारे देवता थे उनको आज किस तरह से पोस्ट किया जा रहा है, मतलब अग्रेसिव पिक्चर, डरावनी पिक्चर्स दिखा दिखा के, मतलब जो है गाड़ियों पे लगाते हैं, आपने देखा होगा पिक्चर जो है, तो भगवान डरावना कब से हो गया, ये तो कभी था ही नहीं। और उसका इस तरह से पोस्टर बना बना के मतलब पूरी दुनिया में उसको फैलाया जा रहा है कि मतलब हाँ ये हम बहुत मजबूत हैं, हम बहुत ही कुछ ये है। ये अग्रेशन कहीं पर भी पार्ट नहीं था हमारे फिलोसफीज का, न हिंदुइज्म का था, न हमारे सनातन धर्म का था, कहीं पर भी नहीं था, लेकिन इसको वो दिखाया जा रहा है। इसका मतलब ये तो एक कमजोरी की निशानी है कि आपको कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है अपनी चीज के ऊपर, तो आप तो उल्टा कमजोर कर रहे हो अपने ही धर्म को, अपने ही आइडियोलॉजी को आप कमजोर कर रहे हो, जबकि ये कमजोर है नहीं। ये दुनिया का सबसे एडवांस्ड और दुनिया का सबसे पुराना एक सिस्टम था, लेकिन इसको आज रुइन किया जा रहा है पॉलिटिक्स के चलते। तो ये एक चीज है, इससे आपको समझना है। नेक्स्ट जो है साउथ एशियन इंटीग्रेशन, एक आर्टिकल इंपॉर्टेंट ये है, इसमें है बताया गया कि जो साउथ एशिया वाला रीजन है इसके अंदर कुछ कोर्स करेक्शन किया जा रहा है। कोर्स करेक्शन क्या किया जा रहा है कि पहले जब सार्क एस्टेब्लिश हुआ था एटीज़ के अंदर, उसके बाद में बड़े स्टेप्स उठाए गए थे, स्पेसिफिकली जो एनर्जी जो एग्रीमेंट्स वगैरह सारे किए गए थे, क्योंकि खासकर नेपाल और भूटान जो हमारे ऊपर जो नॉर्थ में हिमालयन स्टेट्स जो हैं उनसे बहुत सारे रिवर्स आती हैं, हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी की कैपेसिटी बहुत ज़्यादा है, तो वहाँ से हमें बहुत हेल्प मिल सकती है। और उन देशों के पास में वैसे कुछ ज़्यादा इनकम का सोर्स नहीं है, वो बहुत बड़ा सोर्स हो सकता है एक्सपोर्ट का। तो ये एक एग्रीमेंट्स वगैरह साइन हुए थे सारे, उसके अंदर साउथ एशिया को इंटीग्रेट करने के लिए बहुत बड़ा फैक्टर था ये ये जो कोऑपरेशन था, एनर्जी कोऑपरेशन वगैरह जो थे सारे के सारे। तो क्रॉस बॉर्डर एनर्जी फ्लोज काफ़ी स्मूथली चल रहे थे, लेकिन उसके बाद में कुछ नए चाइना के इंटरफेरेंस के कारण उसके रिएक्शन में हमने कुछ वो लगा दिए थे उनके ऊपर रिस्ट्रिक्शंस वगैरह, कुछ पर्टिकुलर कंडीशंस लगा दिए थे, जिसके अंदर ये था कि हमारे खुद के जनरेटर्स जो हैं वही एक्सपोर्ट कर सकते हैं, वहाँ के देशों के एक्सपोर्टर जो हैं, जनरेटर जो हैं इलेक्ट्रिसिटी वगैरह के, वो एक्सपोर्ट नहीं कर पाएंगे, और बहुत सारी कंडीशंस उसमें लगा दी थी। तो नेपाल और भूटान दोनों ही थोड़ा सा मिफ्ट थे हमसे। और जो एक सपना पहले देखा गया था दो तीन साल पहले कि श्रीलंका में जो है वहां पर विंड पावर का बहुत शानदार काम है, क्योंकि कोस्टल एरिया है, वहां से विंड एनर्जी बहुत जो है प्रोड्यूस हो सकती है। तो एक ऐसा दिन आना चाहिए जहां पर पाकिस्तान के अंदर बिजली जल रही है वो प्रोड्यूस हो रही है श्रीलंका के अंदर। तो इस तरह से इंटीग्रेशन सारे एरिया का होना चाहिए, सारा एक पीसफुल एरिया होना चाहिए। लेकिन उसके बाद उसमें चाइना के इंटरफेरेंस के कारण कुछ दिक्कतें आई बीच में, लेकिन अब दोबारा से कोर्स करेक्शन किया जा रहा है और उसके अंदर ये फिर से स्टार्ट किया जा रहा है।
ओके, रिवीजन होगा। दो साल के इंटेंस बैकरूम प्रेशर पड़ा है इन देशों के द्वारा। भूटान और नेपाल ने प्रेशर डाला है कि आप इस चीज़ को स्टार्ट करो क्योंकि ये बिल्कुल भी पीसफुल रास्ते की तरफ नहीं जाती है और ये कोऑपरेशन को कमज़ोर कर रही है, इसलिए ये बैरियर्स को ड्रॉप करो। और फिर अभी इसको ड्रॉप किया जा रहा है। अभी ये सिग्नल नए आए हैं कि साउथ एशियन रीजनल रीजनलिज्म को बढ़ावा दिया जाए और यहाँ पीस तभी एग्जिस्ट करेगी तब जब ये कोऑपरेशन बढ़ेंगे, ट्रेड वगैरह बढ़ेगा, सब कुछ बढ़ेगा। और ये जो एनर्जी वाला जो कोऑपरेशन है ये बहुत बड़ा शानदार काम है क्योंकि इंडिया को भी नीड है। अगर कोई भी ब्रेकडाउन कहीं पे होता है और मान लीजिए सोलर एनर्जी वगैरह जो एस्टेब्लिश होते हैं, कल को सोलर एनर्जी भी फेल होती है कहीं पर, मान लो सनसेट हो गया उसके बाद हम प्रोडक्शन नहीं कर पा रहे हैं, तो इमीडिएट अगर नीड पड़ती है तो हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी बहुत शानदार ऑप्शन है इस एरिया के अंदर। इवन बांग्लादेश भी ये सोचता है कि मुझे नेपाल और भूटान की बिजली जो है वो मिल जाए, अगर इंडिया से वो चीज़ आराम से पास आउट पास ऑन होती है तो तो उसमें कोई भी दिक्कत नहीं आनी चाहिए। तो ये रिलैक्सेशन दोबारा से किए जा रहे हैं, नए नोटिफिकेशन स्टार्ट किए गए हैं और पावर ट्रेड एग्रीमेंट जो है वो जो पहले चल रहे थे फुल स्पीड से वो अब दोबारा से रिज्यूम किए गए हैं। तो दो साल का ये गैप रहा था जिसके अंदर काफ़ी प्रेशर इन कंट्रीज ने लगाया, जो भूटान, नेपाल और बांग्लादेश जो कंट्रीज हैं, और अभी ये फिर से दोबारा से इसको रिस्ट्रिक्शन जो है वो रिलीज रिलैक्स किए जा रहे हैं, ठीक है। तो डिफेंसिवनेस जो थी वो कम हो रही है और अब दोबारा से ये गाइडलाइंस जो हैं वो रिलैक्स की गई हैं, जहां पर प्रिवेंट कर दिया गया था दूसरे कंट्रीज के जो जनरेटर्स हैं उनको और इंडियन जनरेटर्स को अलाउ किया गया था, वो अब दोबारा से वो हो रहा है। तो ये चीज़ अच्छी चीज़ है। आप देख सकते हो यहाँ पर साउथ श्रीलंका, यहाँ पर है कोस्टल एरिया, इसलिए विंड्स बहुत ज़्यादा आती हैं। आपको पता है कि सबसे बड़ा विंड फार्म तमिलनाडु में है, इंडिया का सबसे बड़ा, जहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है। तो काफ़ी अच्छी मा, मात्रा में जो है बिजली प्रोड्यूस प्रोडक्शन होती है, जो पवन ऊर्जा के जो ब्लेड्स घूमती हैं उससे जो प्रोडक्शन होता है डायनामो चला के, वो वाला। तो श्रीलंका में इनॉर्मस कैपेसिटी है इसकी। इन हिल स्टेट्स के अंदर ऊपर से नदियाँ आती हैं तो वहाँ से ऊपर से गिरती हैं, तो डायनामो चला के वहाँ पर भी हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी डैम लगा के बहुत शानदार प्रोडक्शन यहाँ पे हो सकता है। भूटान में तो सरप्लस एनर्जी है, तो वो बहुत चीप एनर्जी हमें अवेलेबल करा सकता है और वो खुद एक्सपोर्ट करेगा तो उसकी कमाई होगी। तो ये उनके लिए बहुत शानदार जो है इनकम का सोर्स भी है। और इसमें हुआ यह है कि इंडिया के बायर्स जो हैं उनकी मोनोपोली ने काम किया है, क्योंकि हमारे नीड ज़्यादा है तो हमारे बायर्स ज़्यादा हैं, तो ये मार्केट ज़्यादा होने के कारण हमने ये प्रेशर डाला कि ये चीज़ आनी चाहिए वहाँ से, ये चीप भी है इलेक्ट्रिसिटी और ये एक सोल्यूशन भी है। कल को रिन्यूएबल एनर्जी के अंदर हमारे जो टारगेट्स होंगे, जो ग्रीनर एनर्जी का जो हमारा टारगेट्स हैं उसके अंदर ये बहुत शानदार सोर्स है और ये अगर एक्सेसिबल होते हैं ईजिली तो ये हमारे टारगेट्स को फुलफिल करने के अंदर भी बहुत ही हेल्पफुल हो सकते हैं। भूटान देख सकते हैं कितना शानदार देश है और ये सारे जो है इस तरह के डैम्स वगैरह बने हुए हैं। इलेक्ट्रिसिटी की कैपेसिटी बहुत ज़्यादा शानदार है वहाँ पर, क्योंकि ऊपर नीचे है, प्लेन एरिया नहीं है। जैसे आप देख सकते हो यहाँ पर डैम बनाया गया है, अभी नदी का पानी नीचे आ रहा है तो ये बहुत फोर्स लेके आता है नीचे, इस फोर्स से इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है और ये इलेक्ट्रिसिटी फिर यूज आती है, ठीक है। अगला है एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल जो आया है, डेटरेंस और डेंजर। इसके अंदर ये बात सीधी सी ये की गई है कि जो I N S Arihant जो हमारा न्यूक्लियर सबमरीन जो इंडिजिनस जो किया गया है और न्यूक्लियर ट्रायड हमारा पूरा हो गया है, जिसके अंदर आ, जो एयरफोर्स है उसके पास भी न्यूक्लियर कैपेसिटी है, जो हमारे जो मिसाइल्स हैं शानदार, और ये सबमरीन वाली भी है और मिलिट्री वाइज भी, तीनों फोर्स के अंदर हमारा न्यूक्लियर ट्रायड पूरा हो गया, जो कि कॉन्सेप्ट यू एस ए ने फैलाया था वर्ल्ड के अंदर। लेकिन ये एक बहुत शानदार बात ये कह रहे हैं राइटर जो है कि इसका मतलब क्या है, अगर न्यूक्लियर वॉर होती है तो आज कोई भी ऐसी कंडीशन में ऐसा कोई कंट्री नहीं है कि जो इसको मैनेज नहीं कर पाएगा, और अगर कोई एक अटैक करता है तो वो भी दूसरा फिर अटैक करेगा करेगा, तो टोटल डिस्ट्रक्शन होगा और कोई मतलब ही नहीं है। एक बार अगर किसी भी देश ने अटैक किया तो फिर डिस्ट्रक्शन होगा टोटल पूरे एरिया का, हो सकता है पूरे वर्ल्ड के अंदर ये चीज़ फैल जाए, क्योंकि आज के दिन मल्टीपोलर वर्ल्ड है और ये एग्रेशन जो है बहुत बढ़ता जा रहा है और नीड जो है लोगों की एक्सट्रीम है देशों की, और कंजर्वेटिज्म बढ़ रहा है। अमेरिका जैसा देश जो ग्लोबलाइजेशन का ट्रेंड जिसने स्टार्ट किया था वो भी कंजर्वेटिज्म की तरफ जा रहा है। तो ऐसे में सब एग्रेसिव हैं, सब अपने लिए जी रहे हैं, और अगर इस तरह का कोई भी स्टेप उठता है तो फिर डिस्ट्रक्शन को रोकना इंपॉसिबल हो जाएगा। और अमेरिकन जो है, जो वर्ल्ड वॉर टू के अंदर जो हिरोशिमा नागासाकी के ऊपर बम डाला था, वो तो उस टाइम पर चले गए, क्योंकि उस टाइम पर वही देश था जो मजबूत था, उसके पास ये सारा पावर था और उसको कोई ज़्यादा टोकने वाला भी नहीं था, तो उन्होंने उस टाइम पर तो वो बम डाल के निकल लिए, उनको कोई किसी ने रोका नहीं। लेकिन आज अगर ऐसा कहीं पर भी होता है तो उसके अंदर बहुत सारे डिस्कशन चलने वाले हैं। पहले तो पहले तो सीधा अटैक होगा नहीं, उससे पहले कुछ और बॉर्डर में लड़ाई वगैरह होगी तो वो भी चलेगा। उस टाइम तक सब लोग जो है, ऐसा तो है नहीं कि एक जगह अपना बम रखते हैं, न्यूक्लियर बम रख, रखते हैं और फिर वहां पर उसको खत्म कर दिया तो फिर वो देश बिल्कुल डेबिलिटेट हो जाएगा, उसके पास दोबारा से रिएक्शन देने का कोई साधन नहीं बचेगा, ऐसा तो है नहीं। सब अपना अलग अलग रखते हैं, जैसे हम सबमरीन के अंदर है हमारे कुछ न्यूक्लियर आर्म्स जो हैं, और इधर जो हमारे अलग अलग एरियाज में जो कि ओपन नहीं होते हैं, जो कोवर्ट रहते हैं, छुपे हुए रहते, हर कंट्री जो है वो अपना स्ट्रेटेजिकली लोकेट रखती है सबको। तो ऐसा तो है नहीं कि कोई एक जगह रखेगा, तो एक जगह कोई भी अटैक होता है तो कुछ लिमिटेड एरिया के अंदर वो अटैक होगा और वहां पर इतना इनॉर्मस डिस्ट्रक्शन होगा कि उसका रिप्लाई भी फिर हर कोई कंट्री करेगी करेगी। हमारा नो फर्स्ट यूज पॉलिसी है, लेकिन कोई अटैक करेगा तो हम भी उसके ऊपर अटैक करेंगे। पाकिस्तान नो पाकिस्तान ने इसको नो फर्स्ट जो नो फर्स्ट यूज पॉलिसी को नहीं अपनाया। पाकिस्तान सीधा बोलता है कि हम तो अटैक कर देंगे, हमें कुछ भी लगेगा तो हम तो अटैक कर देंगे। इसके बाद तो लास्ट में एक ही हथियार है, ओके। तो ये है। लेकिन दिक्कत सबसे बड़ी ये है कि अगर कहीं पर भी ये चीज होती है स्टार्ट तो ये रुकने वाली नहीं है। इसलिए ये ऐसे कह रहे हैं कि इस रेस का कोई मतलब नहीं है, इस न्यूक्लियर आर्म्स की रेस का कोई मतलब नहीं है, स्पेसिफिकली इस रीजन के अंदर इसको बचना चाहिए और इस रेस के अंदर हम सिर्फ फालतू का खर्चा कर रहे हैं और इससे कोई नहीं डरने वाला, क्योंकि जहां पर भी अटैक होगा वो फिर रुकेगा नहीं और फिर बहुत बड़ा डिस्ट्रक्शन होगा। तो एक बार भी ये चीज स्टार्ट हो गई और जैसे बोलते हैं ना कि भूत भूत कोई मतलब डराता कि हाँ भूत आया भूत आया, तो भूत जब तक नहीं दिखता तब तक उसका डर रहता है, वो दिख गया उसके बाद उसका उससे कोई नहीं डरने वाला है। और वैसे भी अगर वो आ गया तो फिर वो इंसान की वो डेथ वैसे ही होने वाली है अगर सही में भूत मिल गया तो। तो अगर सही में न्यूक्लियर अटैक हो गया तो फिर वैसे डिस्ट्रक्शन हो जाना है, उसके बाद इतनी बड़ी ह्यूमैनिटी को लॉस होगा कि वो उससे उभर पाना इंपॉसिबल है। इसलिए इस रेस में हमें नहीं जाना है, ये इंपॉर्टेंट इस आर्टिकल का सार है। अगला जो है कोस्ट लाइन के ऊपर कुछ रेगुलेशंस की बात है, जो दो साल पहले भी ये रेगुलेशंस आए थे, अभी दो हज़ार अठारह में नए आए हैं। इसमें कुछ चेंजेस किए गए हैं, कुछ रिलैक्सेशन किया गया है। पहले तो बिल्कुल स्ट्रिक्ट आ गए थे कि कोस्टल एरियाज के अंदर जो है ना कोई आ, Zone one two three decide किए गए थे, जिसके अंदर ज़्यादा रिस्ट्रिक्शंस वन के ऊपर थी, फिर टू और थ्री के अंदर थी। और वहाँ पर कुछ कम्युनिटीज विलेज विलेजेस वगैरह भी होते हैं कोस्ट के ऊपर, कुछ वैसे नेशनल पार्क्स वगैरह, कुछ मरीन नेशनल पार्क वगैरह भी होते हैं, और कुछ जो मरीन स्पीसीज वगैरह होती हैं उनको डिस्टर्बेंस होता है, इसलिए उनको प्रोटेक्शन के लिए भी ये सारे स्टार्ट किए गए थे coastal regulation zone coastal areas के अंदर। अभी इसमें कुछ रिलैक्सेशन दिया गया है, जैसे अर्बन एरियाज के अंदर तो फ्लोर एरिया रेशियो को रिकॉग्निशन दिया गया। फ्लोर एरिया रेशियो क्या होता है, जैसे मान लो पीस ऑफ लैंड इतना बड़ा है लेकिन उसमें कंस्ट्रक्शन सिर्फ इतने ही एरिया में हो रहा है, तो ये रेशियो कितना होगा, इसमें रिलैक्सेशन दिया गया है। और साइज ऑफ बिल्डिंग वगैरह के लिए। और रूरल एरियाज में जो है कोस्टल रेगुलेशन जोन थ्री में जो आते हैं उसमें एक थ्री ए जोड़ा गया है। उसमें भी ये है कि कुछ ट्वेंटी मीटर का एक वो रखा गया है कि यहाँ तक वो नहीं होगा, मतलब उसमें सेटलमेंट वगैरह हैबिटेशन वगैरह नहीं होंगे और बाकी एरियाज में हो सकते हैं, इस तरह से वो किया गया था। पहले दो सौ मीटर था, अभी फिफ्टी मीटर इसमें किया गया है। तो इस तरह से इसमें चेंजेस किए गए हैं। सार की बात यह है कि कोस्टल एरियाज के अंदर ये मूव जो है थोड़ा सा इसको अपोज भी किया जा रहा है, क्योंकि जो है वैसे तो ये नीड है, क्योंकि डेंसिटी पॉपुलेशन की ज़्यादा जब होती है तो इस एरिया में ये करना जरूरी हो जाता है। बसाए कहाँ लोगों को, जगह तो चाहिए ना सबको। लेकिन एनवायरमेंटल वाइज ये बहुत डिस्टर्बेंस वाली बात भी है, क्योंकि एक तो जो लोग टूरिस्ट वगैरह आते हैं सब कुछ है तो वो एंजॉय करने के लिए उस एरियाज में आते हैं, तो वो पीसफुल एरिया होना चाहिए। दूसरा जो है वहाँ पर मरीन स्पीसीज वगैरह जो होती है उनको डिस्टर्बेंस होता है, लाइट वगैरह जब लगती है तो उनसे डिस्टर्बेंस होता है। ओके, तो ये सब कुछ है। और जैसे इसमें बोला गया कि टूरिज्म एक्सपेंशन के लिए जो है स्कीम के अंदर ये अलाउ किया गया है कि जैसे शैक्स हैं, टॉयलेट ब्लॉक्स हैं, ये सब भी चेंजिंग रूम्स वगैरह भी बनाए जा सकते हैं। High tide line, high tide line क्या होता है, जैसे मान लो ये लैंड एरिया है, ये ये लाइन है, अब जब टाइड आता है, ज्वार भाटा आता है, आपको बताया जो मंथली भी आता है बड़ा, जो दो बार आता है मंथ में बड़ा, और फिर एक वैसे भी वीकली भी आते रहते हैं छोटे छोटे। तो एक तो लो टाइड लाइन होती है, एक हाई टाइड लाइन होती है। मतलब हाई टाइड में तो पानी यहाँ तक पहुंच जाता है, लो टाइड में नॉर्मली यहाँ तक रहता है, और वैसे नॉर्मली कुछ भी ना हो तो पानी यहाँ तक रहता है। तो हाई टाइड लाइन के पास ही बिल्कुल दस मीटर के अंदर ही जो है टॉयलेट्स वगैरह टूरिस्ट वगैरह के लिए उनके लिए बनाए दी जाएंगे। तो हो सकता है कल आप कहीं घूमने जा रहे हैं, कोई भी आप नहीं, कोई भी घूमने जा रहा है और वहाँ पर आ, किसी का पेट खराब है, वो टॉयलेट में बंद है, सुनामी आ गई, तो ये इतना पास क्रिएट किए जाएंगे हाई टाइड लाइन के दस मीटर तो बहुत कम दूरी होती है, फिर आपको डिसाइड करना पड़ जाएगा कौन सी सुनामी रोकें। तो फिर ये एक मजाक की बात है, लेकिन आपको याद रखने के लिए मैंने बताया कि आपको याद रह जाएगा इससे ये। तो ये दस मीटर के हाई टाइड के अंदर दस मीटर के रेंज के अंदर ही ये एस्टेब्लिश किए जा रहे हैं। तो ये एक इशू है, ठीक है। और इसमें स्टेट्स को तो कोस्टल जोन टू और थ्री के अंदर अलाउंस होगा, वो ऑथोराइज कर सकते हैं, ठीक है, अप्रूव कर सकते हैं सारे प्लान्स को। और मिनिस्ट्री जो सेंट्रल मिनिस्ट्री जो एनवायरनमेंट फॉरेस्ट और क्लाइमेट चेंज वाली है, वो कोस्टल जोन जो रेगुलेशन जोन वन वाला है उसके लिए सेंसिटिव एरियाज वगैरह डेवलप वो है ऑथोराइज होंगे उसको डिक्लेयर करने के लिए, प्लान्स को वो करने के लिए, एक्सेप्ट करने के लिए। Okay, so coastal regulation zone one के लिए सेंट्रल मिनिस्ट्री है और बाकी स्टेट्स जो हैं वो जोन टू और थ्री के लिए अलाउ होंगे, वो प्लान्स को अप्रूव कर सकते हैं। और एक ये जो है लो टाइड लाइन और जो ट्वेल्व नॉटिकल माइल्स वाला जो है, ये टेरिटोरियल वाटर्स होते हैं। ट्वेल्व नॉटिकल माइल्स क्या होता है, एक नॉटिकल माइल में लगभग वन पॉइंट नाइन किलोमीटर के लगभग होता है डिस्टेंस। तो जो मेन जो जहां पर पानी रुकता जो बीच है उसके आगे शोर से अगर स्टार्ट करें तो बारह नॉटिकल माइल्स तक टेरिटोरियल वाटर्स माने जाते हैं, टेरिटोरियल वाटर्स। ओके, यहाँ पर हमारा सारा अधिकार होता है, कोई भी मतलब इसके अंदर आ नहीं सकता है, हमारे पूरे जो लैंड वाले रेगुलेशन रेगुलेशंस में लगेंगे, कोई भी दूसरा नहीं आ सकता हमारी परमिशन के बिना। और एक होता है एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन, उसमें क्या होता है वो आगे दो सौ नॉटिकल माइल्स तक जाता है, जहां पर हमारे राइट्स होते हैं कि हम उस इकोनॉमिक कोई एक्सप्लोरेशन करना है, कोई जैसे ऑफशोर अगर कोई हमें ऑयल का मतलब एक्सट्रैक्शन वगैरह करना है, कोई मतलब फिशेस पकड़नी है, तो वो सारा हमारा होता है। तो ये एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन और ये टेरिटोरियल वाटर्स का डिफरेंस आप याद रखना, बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। एनवायरनमेंट वाले सेक्शन के अंदर हम इसको पढ़ते हैं। तो अभी मैं कंक्लूड करूंगा सारा ये, जल्दी जल्दी आप एमसीक्यूज देख लेते हैं। वोकेबुलरी में ये सारे वर्ड्स हैं, एमसीक्यूज ये सारे हैं। भूटान से जो नदियां आती हैं वो आप चूज करना कौन सी वाले हैं, और शोला फॉरेस्ट जो है इनके बारे में ये ऑप्शंस है, चूज करना कौन सा वाला मैंने आपको समझाया था। एयर ब्रीथिंग इंजन कल पी आई बी वाले लेसन के अंदर मैंने इसको समझाया था पूरा डिटेल में, वहां आप देख सकते हो, इसका आंसर आपको मिल जाएगा। मेन आंसर राइटिंग के लिए क्वेश्चन है कि जो अभी हीटेड इशू चल रहा है अग्रेसिव रिलीजियस ओवरटोन्स का, तो उसको एक तो कैसे मैनेज करना है, क्या वो बेनिफिशियल है इस कंट्री के लिए, इस डाइवर्स कंट्री के लिए, और कंजर्वेटिज्म जो बढ़ रहा है, अपना अपना सब ये बोल रहे हैं कि हम बढ़िया हम बढ़िया, दूसरा हम उसको टॉलरेट नहीं करेंगे, ये जो है ये किस तरह से इसको प्रोटेक्शन दे रहा है हमारे रिलीजियस कल्चर को मेंटेन करने में, जो कि आर्ग्यूमेंट दिया जाता है कि हमारा हमें सेव करना है हमारा खुद का ट्रेडिशन वगैरह जो है, चाहे सबरीमाला का इशू हो, चाहे वो टेम्पल्स का इशू हो, चाहे वो बाबरी मस्जिद है, ये सारा मंदिर का इशू हो, सारा उन सब के अंदर चीज़ लागू होती है। तो आपको कमेंट करना है, बड़ा क्वेश्चन है पाँच सौ वर्ड्स का, ओके, इसलिए मैंने आज एक ही क्वेश्चन रखा है, इसमें आपको राइट करना है। और ये आप फोटो खींच के आप मेरा पेज भी फॉलो कर सकते सकते हो, अमित सैनी के नाम से फेसबुक पे आपको मिल जाएगा। और ये लेसन थोड़ा सा बड़ा हुआ है आज, मुझे फाइनल आप बताना कि आप इन्फॉर्मेशन जो है वो ज़्यादा चाहते हो या फिर लेसन को वो करना चाहते हो, शॉर्ट करना चाहते हो, तो मैं उसी हिसाब से कल से आपको कर दूंगा। Okay, thanks a lot. जो भी दिक्कत हो आप कमेंट सेक्शन में कल की तरह बताना, सारे सजेशंस are welcomed, और कोई भी दिक्कत हो मेरी तरफ से तो आप जरूर से मुझे बताना। एंड जो आप अप्रिशिएट कर रहे हो, thanks a lot, I am totally overwhelmed. और जिस तरह के आप एक्टिव लिसनर्स हो, really really it's a great sight to have. Thanks a lot.